नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Jasmeet Ahluwalia और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी ऑपरेशन के बाद जो स्कार आता है उसे हम मिनिमाइज़ कैसे कर सकते हैं। हर ऑपरेशन में पेशेंट को बहुत सारे डर होते हैं। उन डरों में से एक डर है कि ऑपरेशन के बाद मेरे बॉडी पे कैसा स्कार आएगा और क्या मैं उसे बेयर कर पाऊँगा या नहीं। तो इसके बहुत सारे पहलू हैं। सबसे पहले तो आप ऐसा ऑपरेशन करवा सकते हैं जिसमें कि कट कम से कम आए, यानी कि ऑपरेशन ओपन सर्जरी के मेथड के बजाय आप लेप्रोस्कोपी करवा सकते हैं। आप मिनी लैब भी करवा सकते हैं जिसमें कि स्कार और भी कम हो जाता है। आप सिल्स करवा सकते हैं, यानी कि सिंगल इंसिजन लेप्रोस्कोपिक सर्जरी, जिसमें कि हम आपकी नेवल के थ्रू ही सर्जरी करते हैं और वो स्कार नेवल में हाइड हो सकता है। इसके बाद अगर जो आपके बॉडी में स्कार आया है ड्यू टू सर्जरी, उसको बाद में कैसे कम से कम कर सकते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। तो ये ध्यान रखिए कि स्कार को पहले कुछ दिन हम बैंडेज से कवर रखते हैं, वो ड्रेसिंग्स अच्छे से अप्लाई होनी चाहिए, उन्हें आप वेट ना कीजिए। अगर वाटरप्रूफ हैं तो आप शावर कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए कि वो बिगड़ ना जाए। और अगर वो पहले कुछ दिनों में ड्रेसिंग ख़राब हो रही है या उतर रही है तो उसे प्रॉपरली दोबारा रिप्लेस करवाइए, क्योंकि पहले कुछ दिनों में अगर वुंड में इन्फेक्शन होगा तो उसका स्कार बुरा आएगा। और जितना आप उसे इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट कर पाएंगे उतना ही स्कार अच्छा रहेगा। कोशिश कीजिए कि आपके स्कार्स पे स्ट्रेच ना पड़े, यानी कि बॉडी की वो मूवमेंट्स जिस पे स्कार पे स्ट्रेच पड़ता है उसे अवॉइड कीजिए। स्कार पे जितना खिंचाव पड़ेगा उतना ही स्कार मोटा आएगा और उसका देखने में बुरा लगेगा। अगर आपके बॉडी में स्कार्स की हाइपोट्रोफी या किलॉइड बनने की टेंडेंसी है, यानी कि अगर पहले किसी ऑपरेशन में आपका स्कार बिगड़ गया है, बहुत मोटा हो गया है, तो अपने सर्जन से डिस्कस कीजिए। वो आपको स्टार्टिंग के कुछ दिनों के बाद कुछ स्टीरॉयड की ऑइंटमेंट्स या आपके स्कार में स्टीरॉयड इंजेक्शन लगा सकते हैं, उससे भी ये स्कार बेटर दिख सकता है। इसके बाद जब ड्रेसिंग्स हटा दी जाएंगी, कुछ सर्जरीज़ में ड्रेसिंग पाँच दिन में और कुछ एक सर्जरीज़ में दो हफ्ते तक हटा दी जाती हैं। उसके बाद आप कुछ चीज़ें कर सकते हैं इसे मिनिमाइज़ करने के लिए, जैसे कि आप इसे सन से प्रोटेक्टेड रखिए और यूवी लाइट से भी प्रोटेक्टेड रखिए। यूवी लाइट आपके क्लोथ्स के थ्रू भी इस स्कार्स पे असर करती है, तो इसलिए पहले एक साल कोशिश कीजिए कि एक हाई क्वालिटी सनस्क्रीन को यूज़ कीजिए और उसके रिकमेंडेशन के हिसाब से यूज़ कीजिए। यानी कि सनस्क्रीन्स के ऊपर लिखा रहता है कि वो कितने घंटे तक आपको प्रोटेक्ट करके रखती हैं, तो उसके हिसाब से दिन के टाइम आप बार-बार उसे रिपीट कीजिए ताकि स्कार के ऊपर यूवी लाइट या यूवी रेज ना लगे, और ऐसा होने से स्कार का कलर अच्छा रहेगा, वो स्किन से मैच करेगा, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होगा और इससे भी वो कम से कम परसीव होगा। इसके अलावा सिलिकॉन की ट्यूब्स मिलती हैं, तो आप स्कार के ऊपर अगर सिलिकॉन की एक हल्की सी फिल्म लगाएंगे उससे भी इसमें मॉइस्चर अच्छा रहेगा, इसकी हीलिंग अच्छी होगी और ये कम से कम परसीव होगा। सो कैसे लगाना है? आप इन दोनों ट्यूब्स को ऑल्टरनेटिव लगा सकते हैं या फिर पहले आप सनस्क्रीन लगाइए, उसे ड्राई होने दीजिए और उसके बाद आप एक थिन फिल्म ऑफ silicone लगा सकते हैं ताकि ये डबली प्रोटेक्ट हो जाए। सो इन सब मेथड से आप ये स्कार्स को मिनिमाइज़ कर सकते हैं। सो ध्यान दीजिए कि ऑपरेशन अगर आपके लिए ज़रूरी है तो बहुत इंपॉर्टेंट है। स्कार के डर से इससे घबराइए नहीं और जो इस वीडियो में हमने आपको सिंपल मेथड्स बताए हैं उनसे आप अपने स्कार्स को मिनिमाइज़ कर सकते हैं और एक हेल्दी लाइफ जी सकते हैं। Signing off, doctor Jasmeet Ahluwalia. Thank you.